देखो ऐसा है, डिस्क्लेमर ये जनहित में जारी, तो कृपया अपने कानों को चरम सुख पहुंचाने के लिए हेडफोन का प्रयोग करें और वीडियो को प्ले करने से पहले आगे पीछे देख ले, सावधान रहे, सतर्क रहे। बाकी हम तो है ही, कोई भी प्रॉब्लम हो तो बताइएगा, चचा हमारे विधायक है, सीधा उठवा लेंगे।
तो हेलो गाइस, आज का हमारा video class 10 geography chapter 1 resources and development के ऊपर है। और यार तुम लोगों को तो पता ही है हमारे पढ़ने का तरीका क्या है, हमें स्मार्ट वर्क करना ज़्यादा पसंद है रादर देन हार्ड वर्क। तो यार इस वीडियो में भी हम वही करेंगे।
चलिए शुरू करते हैं।
तो देखो भाई लोग, सबसे पहले तो समझ लो कि इस चैप्टर के अंदर में तुम्हें पढ़ना क्या गया है, वरना यार ऐसा ना हो सोच कुछ और रहे थे, कर कुछ और रहे, हो कुछ और रहा है। समझ रहे हो मेरी बात? तो इससे अच्छा है समझ लो क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमें पढ़ना है इस चैप्टर के अंदर में। तो सबसे पहले तो तुम्हें समझना है क्या होता है रिसोर्स और यार कैसा कैसा क्लासिफिकेशन होता है रिसोर्सेज का। और उसके बाद एक कॉन्सेप्ट आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब ये यार हमारे बेस्ट फ्रेंड जैसा होता है, हम चाहे या ना चाहे ये हमारे साथ हमेशा रहेगा। और यार सस्टेनेबल डेवलपमेंट से ये कॉन्सेप्ट निकलता है रिसोर्स प्लानिंग, जो कि हम इंडिया के कंटेक्स्ट पे देखेंगे। फिर लैंड कैसे एक रिसोर्स है वो समझना है, और land degradation and land conservation क्या होता है उसे भी समझेंगे। और इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक सॉइल कैसे एक रिसोर्स है, सॉइल इरोजन क्या होता है और सॉइल कंजर्वेशन क्या होता है। बस हमें इतना ही पढ़ना है भाई। अब यार आज के बाद ना ये जो रिसोर्स का डेफिनेशन का जो झंझट है ना, इसे यार ख़त्म करना है, बस ख़त्म कर देंगे, सच में यार ख़त्म ही कर देंगे अब।
Very good.
तो देखो जो भी हमारे आसपास है और वो चीज़ हमारे काम पे आ रहा है, जैसे यार ये कंप्यूटर, ये सरा हुआ माइक और ये सरा हुआ BB, अच्छा ठीक है सरा हुआ, हाँ वही, इन सारे चीज़ों को ही रिसोर्स कहता है, ठीक है। अब देखो इतना तक तो ठीक था क्लास 9 के लेवल पे, बट यार अब तुम लोग समझदार हो चुके हो, मुझे पता है नहीं हुए हो, बट दिखाना पड़ता है ना भाई सोसाइटी में, समझदार हो चुके हैं बोल के। स्पेशली भाई सीबीएसई को बताना पड़ता है, देखो भाई हम समझदार है, वैसे हम हैं नहीं बट है, देख लो हमारा नकली चेहरा।
दांत क्या फाड़ रहा बे चिपकली की गांड।
तो देखो तुम्हें बस इतना ऐड कर देना है कि रिसोर्सेस ना टेक्निकली एक्सेसिबल भी होना चाहिए, इकोनॉमिकली फिजिबल भी होना चाहिए और कल्चरली एक्सेप्टेबल भी होना चाहिए। अब ये क्या है ये तीन चीज़ें? अब टेक्निकली एक्सेसिबल का मतलब, अब यार कंप्यूटर खरीद के बैठ गए बट चलाने आता नहीं है, ऐसा तो कैसे चलेगा भाई। और दूसरा इकोनॉमिकली फिजिबल मतलब, अब देखो आईफोन बहुत बढ़िया चीज़ है बट अपने पास औकात नहीं खरीदने का सही में, किडनी दो ही है और उससे बहुत प्यार है हमें। और यार कल्चरली एक्सेप्टेबल का मतलब जो हमारे पड़ोस वाले आंटी होते हैं ना, जो हमें हमेशा जज करते रहते हैं, उसी से समझ लो यार कल्चरली एक्सेप्ट ही नहीं करते।
तुम्हारे घर पे गर्ल्स भी आती हैं क्या?
गर्ल्स मतलब मेरे सिस्टर की जो दोस्त हैं वो आती हैं।
मैं भी आ सकती हूँ क्या?
नहीं।
ऐसे रिसोर्सेज को कभी मत लेके आना घर, जो कि यार क्या बताओ, छोड़ो, समझ गए तुम मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ बस। अब यार देखो रिसोर्सेज ना अर्थ के अंदर में इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है यार, उसे अगर हम समझने बैठ गए ना तो यार मेरा दिमाग और तुम्हारे उंगलियां दोनों ही कम पड़ेंगे। तो यार इसलिए ना कुछ बुद्धिमान लोगों ने रिसोर्सेज को क्लासिफाइड कर दिया कुछ ग्रुप्स में। तो हमें क्लास टेन लेवल पे चार कैटेगरीज को पढ़ना है, जिसे हम कहेंगे classification of resources on the basis of their origin, on the basis of their exhaustibility, on the basis of their ownership and on the basis of their status of development. तो शुरुआत करते हैं on the basis of their origin के ऊपर। अब देखो इसके अंदर में दो आता है, एक होता है बायोटिक, एक होता है एबायोटिक। बायोटिक मतलब जो भी रिसोर्सेस हमारे बायोस्फीयर के अंदर में है ना, और कंडीशन ये है कि वो जिंदा होना चाहिए यार, लिविंग रिसोर्सेस। ऐसा नहीं कि तुम वाटर को भी बायोटिक रिसोर्सेस कहने लगोगे क्योंकि वो बायोस्फीयर के अंदर में है, नहीं, जिंदा होना चाहिए वो। अब उसके बाद है एबायोटिक, इसके अंदर में जितने भी नॉन लिविंग थिंग्स है ना, ये सारे ही एबायोटिक रिसोर्सेस है। और उसके बाद दूसरा classification on the basis of their exhaustibility. अब इसके अंदर में भी फिर दो है, एक है रिन्यूएबल रिसोर्स, एक है नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल मतलब ऐसे रिसोर्सेस जिसे हम वापस रिप्रोड्यूस कर सकते हैं by our physical, chemical and mechanical process, जैसे कि यार सोलर, विंड एंड फॉरेस्ट, ये सारे ही एग्जाम्पल्स है रिन्यूएबल रिसोर्सेज का। बट यार नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हमारे पॉकेट मनी जैसा है, एक तो हजारों सालों में एक बार मिलता है, और यार अगर तुमने सही से उसका इस्तेमाल नहीं किया ना तो फिर तुम पछताओगे भाई, समझ रहे हो बात। उसके बाद आता है on the basis of their status of development. इसके अंदर में चार रिसोर्सेस आता है। पहला है पोटेंशियल रिसोर्सेस, मतलब कहते हैं ना इस लौंडे में बहुत पोटेंशियल है, ये कुछ कर सकता था, बट यार लौंडेबाजी के चक्कर में ना इसका कुछ नहीं हुआ। तुम समझ रहे हो मैं किसका बात कहना चाह रहा हूँ, तुम लोग बहुत समझदार हो। और उसके बाद है डेवलप रिसोर्सेज। अब ये पूरी तरीके से डेवलप रिसोर्सेज है जिसे हम यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि ऑयल, पेट्रोलियम, इसका जो यूजेस है उसको लेके हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और तीसरा है स्टॉक रिसोर्सेज। अब ये ऐसे रिसोर्सेस है जो कि हमारा ज़रूरतों को तो पूरा कर सकता है, बट हमारे पास उतना टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम इन रिसोर्सेज को अभी यूज़ कर पाए। अब जैसे कि यार देखो हाइड्रोजन एक ऐसा चीज़ है जिसके अंदर में एनर्जी का भरमान है, बट यार हमें नहीं पता कि कैसे वाटर से हाइड्रोजन को अलग करें। बट अगर हम ऐसा कुछ टेक्निक निकाल लें जिससे कि हम वाटर से हाइड्रोजन को अलग कर पाए तो हमारे पास हाइड्रोजन का शॉर्टेज है ये कभी नहीं होगा। और आखिरी है रिजर्व रिसोर्सेज। अब ये वो रिसोर्सेज है जिसे हम यूज़ तो कर सकते हैं फिर भी हम यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि हमारे ये फ्यूचर जनरेशन के लिए काम आने वाला है, हमने इसे बचा के रखा हुआ है सिंपली बोलो तो। और आखिरी classification on the basis of their ownership. पहला है इंडिविजुअल रिसोर्सेज, मतलब यार जो मेरे बाप का माल है ना ये सारे इंडिविजुअल रिसोर्सेज पे आता है। और उसके बाद आता है कम्युनिटी रिसोर्सेज। इसके अंदर में कुछ ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिसे यार हर एक मेंबर जो होता है कम्युनिटी का वो यूज़ कर सकता है। जैसे यार पब्लिक पार्क, इंडिया में देख लो टेम्पल, और ऐसे कई सारे चीज़ें होते हैं इसके अंदर में। और फिर आता है तीसरा नेशनल रिसोर्स। अब देखो जितने भी रिसोर्सेस इंडिया के पॉलिटिकल बाउंड्री के अंदर में है ना, ये सारे ही इंडिया का नेचुरल रिसोर्सेस है। और साथ ही साथ देखो इंडिया का जो बहुत बड़ा कोस्ट लाइन है उसके 12 नॉटिकल माइल यानी कि 22.2 किलोमीटर के आसपास में भी अगर कोई चीज़ मिलता है ना, वो भी इंडिया का ही रिसोर्स माना जाएगा, समझ गए। और अगर इसके बाहर में कुछ मिल गया तो वो इंडिया का रिसोर्स नहीं होगा, वो किसका रिसोर्स होगा? वो होगा इंटरनेशनल रिसोर्स, जिसके ऊपर फुल्ली कंट्रोल लेता है इंटरनेशनल बॉडीज़ का, जैसे कि यूनाइटेड नेशन, समझ गए। अब यार कहते हैं ना, इंसान इंसान का ही कदर नहीं करता, तो यार नेचर के दिए हुए चीज़ों का वो क्या कदर करेगा। तो हमारे रिसोर्सेज के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। देखो हमारा जो रिसोर्सेस है, माना जाता है कि वो एक गिफ्ट है नेचर का, बट हम इंसान रिसोर्सेज का इतने गंदे से इस्तेमाल करते हैं कि रिसोर्सेज यार ख़त्म ही हो जा रहा है, और जो भी कुछ बचा हुआ है वो कुछ चुनिंदा लोगों के पास है। और इन सब चीज़ों की वजह से हो ये रहा है एक ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस शुरू हो रहा है, जैसे कि यार ग्लोबल वार्मिंग, जिससे हम सब डरते हैं, साथ ही साथ ओजोन लेयर डिप्लेशन और ऐसे ही कई सारे प्रॉब्लम्स। और ये सब हो इसलिए रहा है कि इंसान का लालच जो है ना वो ख़त्म ही नहीं हो रहा है, बहुत लालची है यार हम। और यार इसीलिए मैं कैरी भाई का इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ।
दुनिया मादर चोद थी, मादर चोद है, मादर चोद रहेगी।
फिर भी यार देखो पूरे दुनिया में सब लोग तो बुरे हैं नहीं, कुछ अच्छे लोग हैं, ठीक है, हमारे जैसे कुछ अच्छे लोग हैं, और इनका ही then है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट। अब ये है क्या, इसे भी पूरे आसान शब्दों में समझो। अब देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का सिंपल सा कहना है कि देखो तुमको डेवलपमेंट करना है करो, बट यार उससे कोई एनवायरनमेंट को डैमेज नहीं पहुंचना चाहिए, ये पहली बात। और दूसरी बात, तुम्हें यार प्रेजेंट जनरेशन के डेवलपमेंट के बारे में सोचना है, सोचो, करो डेवलपमेंट, बट यार फ्यूचर जनरेशन के बारे में भी थोड़ा सोच देना। बाप का माल समझ के यार अभी खा जाओगे तो वो क्या करेंगे भाई, फिर यार तुम्हें कोसेंगे कि यार हमारे पूर्वज तो चूतिया थे। तो कुछ ऐसा ना हो, इसके लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट आया है जो कि बहुत सही है। तो यार यही जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का आइडिया है, इसने जन्म दिया एक दूसरा आइडिया को, रिसोर्स प्लानिंग। मतलब यार जितने भी रिसोर्सेज का तुम्हें इस्तेमाल करना है करो, बट एक प्लानिंग के साथ करो, ताकि यार रिसोर्सेज का वेस्टेज ना हो। तो समझ लेते हैं क्यों हमें ज़रूरी है रिसोर्स प्लानिंग का। तो देखो सबसे पहला चीज़, किसी भी कंट्री के अंदर में जो रिसोर्सेस होता है वो एक जैसा नहीं होता है, कहीं ज़्यादा होता है कहीं कम होता है, यानी कि रिसोर्सेस लिमिटेड होता है। तो अगर हम लिमिटेड रिसोर्सेस को प्रॉपरली मैनेज करें तो हर एक सेक्शन ऑफ द सोसाइटी को रिसोर्सेज मिलेगा, जिसके लिए ज़रूरी है हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। और जो सबसे खास बात है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कि यार हम हर एक रिसोर्सेज को प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से, कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं जाएगा। तो इसीलिए हमें ज़रूरी है रिसोर्स प्लानिंग का, समझ गए। अब यार हम देख लेते हैं कि इंडिया किस तरीके से अपने रिसोर्सेज को प्लानिंग करके यूज़ करता है। सबसे पहला चीज़, इंडिया क्या करता है, जितने भी रिसोर्सेज है कंट्री के अंदर में उसे आइडेंटिफाई करता है। और वो कैसे आइडेंटिफाई करता है, सर्वे करता है, मैपिंग करता है, जिससे कि उन्हें पता चलता है कि कितना रिसोर्सेज कंट्री के अंदर में है। अब पता कर लिया, अब दूसरा चीज़ क्या करना है, अब उसके बाद हम प्लानिंग करेंगे कि कैसे इस रिसोर्सेज का हमें इस्तेमाल करना है और कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है, समझ गए। और तीसरा चीज़, हम कंपेयर करके देखेंगे कि जो हमने रिसोर्स डेवलपमेंट प्लानिंग बनाया है क्या वो नेशनल लेवल पे फिट बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अगर बैठ रहा है तो सही है, नहीं बैठ रहा है तो इसके अंदर में कोई इंप्रूवमेंट का ज़रूरी है, समझ गए। तो इतना ही था इन सब के अंदर में। अब उसके बाद सही बताओ तो हम आ चुके हैं इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर। क्या होता है लैंड डिग्रेडेशन, क्या इसके कारण है और कैसे हम लैंड डिग्रेडेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। ये तीन चीज़ बहुत ध्यान से सुनना। लैंड डिग्रेडेशन का सिंपल सा मतलब होता है कि जो लैंड का जो क्वालिटी है ना वो बर्बाद हो रहा है, और ये बर्बाद हो रहा है इंसानों के कारण और नेचुरल एक्टिविटीज़ के कारण, जिसके वजह से जो ज़मीन है अब वो अनफिट होते जा रहा है कल्टीवेशन के लिए। अब इसके देखो कई कारण है, पांच देख लेते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला है यार हम पागलों की तरह अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पेड़ पौधे काटे जा रहे काटे जा रहे, जिससे हो ये रहा है डिफॉरेस्टेशन, समझ रहे हो। दूसरा चीज़ है ओवर ग्रेजिंग, मतलब यार जानवरों को खुले सांड से छोड़ दे रहे हो, वो घास फूस खा रहे हैं और यार जो भी ग्रेजिंग लैंड है वो ख़त्म होते जा रहा है और सॉइल अपना फर्टिलिटी इसके कारण लूज करते जा रहा है। तीसरा है डेजर्टिफिकेशन। अब देखो डेजर्टिफिकेशन थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट हो सकता है तुम लोगों के लिए, बट समझो इसे। जब हम पेड़ पौधे काटते हैं डेजर्ट एरिया के आसपास तो क्या होता है, जो डेजर्ट का एरिया है वो बढ़ने लगता है। जहाँ कल परसों पेड़ पौधे थे वहाँ कई सालों के बाद वो भी डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसी प्रोसेस को कहते हैं डेजर्टिफिकेशन। और इसके बाद हम लोग बहुत गंदी तरीके से मैनेज करते हैं इंडस्ट्रियल वेस्टेज को, जिसके कारण भी जो लैंड का क्वालिटी है वो गंदा होते जा रहा है। और आखिरी चीज़ है माइनिंग। देखो जहाँ भी माइनिंग होता है वहाँ का जो ज़मीन है ना वहाँ में फर्टिलिटी ख़त्म सा हो जाता है, क्योंकि माइनिंग से काफ़ी सारे केमिकल बाहर निकलते हैं जो कि ज़मीन के साथ रिएक्ट होके उसका जो फर्टिलिटी होता है उसे ख़त्म कर देता है। और इन सारे चीज़ों के कारण ही होता है लैंड डिग्रेडेशन।
अब सवाल उठता है कि इसे कैसे कंट्रोल किया जा सके। तो यार सबसे सिंपल सा चीज़ है, पेड़ पौधे लगाओ, एफॉरेस्टेशन करो, समझ गए। और दूसरा चीज़, अच्छी तरीके से मैनेज करो जितने भी ग्रेजिंग से और इंडस्ट्रियल वेस्टेज है, और साथ ही साथ जितना हो सके कंट्रोल करो माइनिंग एक्टिविटीज़ को। अगर इतना हम कर लेते हैं ना तो सही में बता रहा हूँ, लैंड डिग्रेडेशन को हम काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। वरना यार देखो, इंसान बहुत गंदी तरीके से यूज़ कर रहा है अपने अर्थ का, एक समय ऐसा आएगा पूरा अर्थ बर्बाद हो जाएगा और उसका एकमात्र कारण होंगे हम। तो अगर इन सब चीज़ों से बचना है तो हमें एक सही तरीके से चलना पड़ेगा। अब इसके अंदर में एक टॉपिक और रह गया है, सॉइल कैसे एक रिसोर्सेस है और सॉइल इरोजन और सॉइल कंजर्वेशन है क्या। तो इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो ला रहा हूँ जहाँ मैं इसे डिटेल में समझाऊंगा, क्योंकि ये थोड़ा सा ब्रॉड कॉन्सेप्ट है और मैं नहीं चाहता कि वीडियो को और लंबा करूँ। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आया तो यार चैनल को कर दो सब्सक्राइब, भाई को कर दो सपोर्ट और मोटिवेटेड कि भाई ऐसे वीडियोस तो बनाता रहे, बस और क्या चाहिए, इतना ही चाहिए तुम लोगों से। Thank you, bye bye, love you all.
कर दो यार, तुम्हारे पैसे थोड़ी ना कट रहे, कर दो।